करेंड देख स्मॉलेस्ट नंबर विच वैन इनक्रीज वैस सेवंटीन इज एक्जेक्टली डिविजिबल वैं 520 एन 468 ठीक है तो अपने को स्मॉलेस्ट नंबर जिसको अपन सेवंटीन से इनक्रीज करें तो जो रिजल्टेंट नंबर होगा वो इन दोनों से डिविजिब से अगे जो इसका लच होगा टीक है यहां से अगर मैं 520 को लेकर इसके इसको लिखेंगे अपन टू इन टू इन टू इन टू इसका प्राइम फैक्टर गपन करेंगे तो मैं यहां पर रख कर रखा है इंटू 5 इंटू 5 इंटू 13 हो जाएगा टीम और पिए तो सटीक देट का प्रायमजद करेंगे तो इस खिर से हों जाईगा टू इंटु थे उंटु 3 लो फ्रजा बो इसका अगर किस्का अगर इंटु 13 थॉ vice means involves with तू आपन थाइम्ज लेंगे इसका ती इन यह था वो थ्री टाइमस लिया थ्री टाइमस था और थ्री अपन टू टाइमस लिया फाइब थाटी इसकी वैल्यू क्या है यहां पर यह इसका LCM होगा ठीक है और इसकी वैल्यू आ जाते हैं में बस 4680 4680 यह जो होगा यह smallest lowest common multiple LCM का मतलब क्या होता lowest common multiple यह जो होगा यह smallest number होगा जो इन दोनों से divisible होगा यहां से कर्मन बोले यह जो होगा is the smallest number smallest number divisible by divisible by both 520 and 468 तो यह lowest सबसे lowest number होगा जो 520 और 468 दोनों से divisible होगा अब अपने वास क्वेस्चन में क्या था क्वेस्चन में की बन था अपने को number find out करना था जिसको अपन 17 से increase करते और वह smallest number होगा फिर इससे divisible होगा तो बिसिकली अगर अपन देखे तो इसा कौन सा नंबर होगा जिसको अपन 17 से increase करेंगे तो जो नंबर आएगा वह 520 और 468 से divisible होगा तो 520 और 468 से divisible होने माला नंबर यहीं है अब काउन से number को 17 से increase करेंगे लेट से मैं उस number को एक्स बोलो उसको अपन 17 से इंक्रीज करें तो जो अपने पास resultant नंबर आएगा वह इन दोनों से divisible होना चाहिए और इन दोनों से divisible जो लोवेस नंबर वो क्या है 4680 अब इस नंबर में आपना आज़ेगा 4680 जो कि LCM है इन दोनों का मतलब लोवेस्ट कॉमन मल्टिपल है तो अपना आज़ेगा यहां पर 4663 कि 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 अधाट पर आफ यह जाए श्यूट है